पीएम ने राष्ट्र के नाम संबोधन किया। तीनों नए कृषि कानून को वापस लेने की बात भी कही। pm narendra modi ने आगे कहा कि सरकार इन्हें नेक नीयत के साथ लाई थी, पर कुछ किसान भाई इस बात को समझ ही नहीं पाए। मैंने किसानों के दर्द को बहुत करीब से महसूस किया है, क्षमा मांगता हूं उनके दर्द के लिए और आज मैं किसान कानून को वापस लेने का ऐलान करता हूं। अब सवाल यह कि क्यों इस तरह का निर्णय लिया गया। आपको बता दें, लंबे समय से नए कृषि कानून को लेकर आंदोलन चल रहा था। इस आंदोलन में कई दर्दनाक घटनाएं घटी हैं। आंदोलनकारियों ने जो 26 जनवरी को लाल किले पर कांड किया था, वो काफी चर्चा का विषय रहा। कई लोगों की जानें गई इस आंदोलन में। हालांकि बात इस बात की कि आखिर Modi सरकार को जब ये कृषि कानून हटाना ही था तो क्यों इन दंगों के पहले ही इस तरह के कदम नहीं उठाए गए। बात इस बात की कि क्या सिर्फ सत्ता और चुनाव के लिए इस तरह के फैसले लिए गए। pm narendra modi ने कृषि कानून को वापस लेने का किया ऐलान तो कर दिया है, इसके साथ ही बोले कि घर लौट जाए किसान, करते हैं नई शुरुआत। शुरुआत तो नई हो गई है, लेकिन सवाल के बौछार अब Modi पर पड़ने शुरू हो गए हैं। आने वाले दिनों में देश के 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव हैं। ऐसे में नई चाल Modi सरकार की ओर से चली गई है। यूपी चुनाव इसका सबसे बड़ा कारण है। नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। Modi सरकार के इस फैसले के बाद सवाल उठने लगे हैं। इन सारे सवालों का जवाब हम देने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कृषि कानून की कि आखिरकार ये तीनों कानून थे क्या जिसको लेकर लगातार कई महीनों से आंदोलन चल रहे थे। तो आपको बता दें, ये तीन नए कृषि कानून जिन्हें pm modi ने आ, कल ही इसको वापस कर लिया है। पहला कृषि कानून था कृषि उत्पादन व्यापार और वाणिज्य विधेयक 2020। इसके अनुसार किसान मनचाही जगह पर अपनी फसल बेच सकते थे। इतना ही नहीं, बिना किसी अवरोध के दूसरे राज्यों में भी फसल बेचकर खरीद सकते थे। कोई भी लाइसेंसधारी व्यापारी किसानों से परस्पर सहमत कीमतों पर उपज खरीद सकता था। कृषि उत्पादों का यह व्यापार राज्य सरकारों द्वारा लगाए गए मंडी पर से मुक्त किया गया था। दूसरा कृषि कानून था सशक्तिकरण और संरक्षण मूल्य आश्वासन और कृषि सेवा अधिनियम 2020 था। यह कानून किसानों को अनुबंध खेती करने और अपनी उपज का स्वतंत्र रूप से विपणन करने की अनुमति देने के लिए था। इसके तहत फसल खराब होने पर नुकसान की भरपाई किसानों को नहीं बल्कि एग्रीमेंट करने वाले पक्ष या कंपनियों द्वारा की जाती है। तीसरा कृषि कानून था आवश्यकता वस्तु अधिनियम। इस कानून के तहत असाधारण स्थितियों को छोड़कर व्यापार के लिए खाद्यान्न, दाल, खाद्यान्न के और तेल, प्याज जैसी वस्तुओं और इसके लिमिट हटा दिया गया था। तीनों नए कृषि कानून को 17 दिसंबर 2020 को संसद में पास कराया गया था। इसके बाद से लगातार किसान संगठनों की तरफ से विरोध कर इन कानूनों को वापस लेने की मांग की जा रही। अब बात इस बात की कि अपने ही द्वारा बनाए गए नियम कानून को वापस करना क्या सही है।
जब कानून को वापस ही करना था तो इतने दिनों तक आंदोलन क्यों होने दिया? क्या पांच राज्यों में हो रहे चुनाव के कारण झुक गई है Modi सरकार? पहले खुद ये कहना कि किसान आंदोलन में शामिल हुए लोग किसान नहीं दलाल हैं, और अब खुद उन दलालों के पक्ष में अपना फैसला सुनाना कितना सही है? आपको बता दें, Modi सरकार ने कई ऐसे निर्णायक फैसले लिए जिसका विरोध भी हुआ और हंगामा भी। इसके बावजूद सरकार कभी नहीं झुकी, चाहे बात हो सीएए यानी कि नागरिकता विधेयक 2019 की, या हो बात राम मंदिर निर्माण की, या बात हो 31 अक्टूबर 2019 की जब जम्मू कश्मीर और लद्दाख से अनुच्छेद 370 हटाने की सख्त निर्देश दिए गए थे। कानून लाने वाले सरकार को सुस्त पड़ती किसान आंदोलन को आखिर क्यों फैसला बदलकर अब खत्म करने की ओर बढ़ी Modi सरकार। इस फैसले के बाद बीजेपी समर्थक एक तरफ जहां निराश है, वहीं विपक्षी पार्टी और किसान आंदोलन से जुड़े दल खुश हैं और ये कह रहे हैं कि काला कानून को वापस लिया गया है और आखिर जीत हमारी हुई, सरकार को झुकना ही पड़ा। हैरानी के साथ साथ चौंकाने वाली बात यह है कि इतने बड़े फैसले के बाद भी किसान के नेता राकेश टिकैत ने कहा है कि संसद में इस विधेयक को जब रद्द किया जाएगा तब ही वो आंदोलन वहां से हटेगा और आंदोलनकारी अपने घर जाएंगे। ऐसे में कानून वापसी का पंजाब पॉलिटिक्स पर भी असर पड़ने वाला है। अब बीजेपी गेम चेंजर के तौर पर नजर आ सकती है। वहीं यूपी चुनाव में भी इसका फायदा बीजेपी को हो सकता है, क्योंकि अब तक जितने भी राजनीतिक पार्टी यूपी में चुनाव प्रचार कर रहे थे उनका मुख्य मुद्दा था कानून, कृषि कानून और वहां के आंदोलन। अब इस मुद्दे को भी सरकार ने खत्म कर दिया है और कहीं ना कहीं अब किसानों के बीच मैसेज भी गया है कि Modi सरकार उनका साथ देकर देर सवेर ही सही पर आई है साथ। यूपी में जाट और गुज्जर समुदाय की बात करें तो अच्छी खासी संख्या है, लगभग 10% है यूपी में इनकी भागीदारी। अपने ही फैसले पर सवाल खड़ा कर दिया है आखिरकार सरकार ने। सवाल ये कि क्यों इतनी देरी तक इस तरह का फैसला लिया गया, क्यों इस तरह के आंदोलन ही हुए जब कानून को वापस ही करना था? क्या सत्ता की चाहत के आगे सही गलत में कोई फर्क नहीं है? अब देखना यह है कि अपने ही फैसले के खिलाफ होने के कितने फायदे Modi सरकार को मिलने वाले हैं, क्योंकि एक बड़ा वर्ग जो narendra modi को फॉलो करता है, बीजेपी को फॉलो करता है, वो फिलहाल नाराज भी है इस फैसले के बाद। कहीं गेम चेंजर बनने के चक्कर में अपना बना बनाया गेम तो Modi सरकार खराब नहीं कर रही। आपको बता दें कि खुद ये कहना कि किसान आंदोलन में शामिल लोग किसान नहीं दलाल है और खुद उनके आगे झुक जाना सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक स्टंट है या चुनावी स्टंट। इस फैसले का क्या परिणाम मिलने वाला है आने वाले दिनों में, चुनाव होने वाले हैं, ऐसे में देखना होगा कि क्या बीजेपी सत्ता पे अपनी काबिज बना पाती है या नहीं, क्योंकि इसने जो फैसला लिया है, पहले इस फैसले का जो बीजेपी समुदाय बीजेपी को जो सपोर्ट करते थे और जो लोग Modi को सपोर्ट करते थे, उनका ये मानना था कि ये फैसला जो है, कृषि कानून जो है वो सही है और कुछ चुनिंदा राज्यों में ही इसके खिलाफ आंदोलन भी हुए। हालांकि इसके बाद अब जब यूपी में चुनाव होने हैं, पंजाब में चुनाव होने हैं, तो उसके पहले ही Modi सरकार ने इस तरह का एक बड़ा फैसला सुना दिया और ये तीनों कृषि कानून को जो है उसने वापस ले लिया है। ऐसे में इनके सपोर्टर, इनके समर्थक काफी नाराज नजर आ रहे हैं और उनका ये कहना है कि ये बहुत ही गलत फैसला लिया गया है Modi सरकार की ओर से और इसका खामियाजा आने वाले दिनों में शायद इस पार्टी को उठाना पड़े। तो अब देखना यह है कि फायदे में लिए गए ये जो फैसले हैं, क्या इसके सच में फायदे जमीनी तौर पर मिलने वाले हैं या फिर इसके सबसे ज्यादा नुकसान Modi सरकार को उठाने होंगे। आपको क्या लगता है? आप भी अपनी राय हमें कमेंट के जरिए दे सकते हैं। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे Youtube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और ऐसे अन्य तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहें The India Top के साथ। धन्यवाद।